दिस्कस डिफरेंस बिट्विन रिवर्सिबल एंड इर्रिवर्सिबल प्रोसेस ठीक है देखो क्या होता है रिवर्सिबल प्रोसेस मैंने आपको बताया था जो बहुत धीरे होता है यानि कि उसमें जो हमारा प्रोसेस होता है उसे रिवर्स किया जा सकता है लेकिन इर्रिवर प्रूसेस में क्या होता है यह एक्जिस्ट करते सिर्फ सीर्फ प्रोसेस कंपलीट होने के बार लिगन जो आपके Irrevercible Process होते हैं, यह Actually क्या करते हैmos, Nature के अंदर करते हैं टालिब क्या होता है, जो वर्क Optained होता है उसके यदर नहीं होता है difficult का है मैक्सिमां इ यूर्क Optained होता है, यह माक्सिमांप नहीं होता है उसके बाद देखो आपकी कुछ thermodynamic quantities हैं जो हमें पढ़नी है internal energy के बारे में पढ़ना है work के बारे में पढ़ना है heat के बारे में पढ़ना है ठीक है तो पहले हम start करते है internal energy से internal energy होती क्या है देखो यह जो different types of energies जो associate होती है atoms और molecules के साथ जैसे electronic energy होगई nuclear energy होगई chemical bond energy होगई potential energy होगई kinetic energy होगई internal energy को usually represent किया जाता है U से या फिर E से ठीक है तो इस तरह से U या E क्या होता है हमारे पास sum होता है electronic energy, nuclear energy, chemical bond energy, kinetic energy plus potential energy kinetic energy भी further आपका sum होता है किस किसका translational energy plus vibrational energy plus rotational energy ठीक है तो इस तरह से जो आपकी energy किसी substance के अंदर store होती है जो energy किसी substance के अंदर store होती है वो ही क्या कहलाती है उसके internal energy कहलाती है ठीक है internal energy की value absolute value find करना possible नहीं होता क्योंकि इसके अंदर जो quantities होती है उन्हें हम measure नहीं कर पाते हैं ठीक है हमें internal energy change चाहिए होता है different processes के अंदर और जो internal energy change होता है वो हम किसे represent करते है डेल्टा U से या फिर डेल्टा E से अगर हमारी internal energy initial state में U1 है और final state में क्या है U2 है तो हमारा जो internal energy का change होगा यानि कि जो delta U होगा वो क्या हो जाएगा U2 माइनस U1 हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से जो internal energy होती है किसे system की वो change होती है जब या तो heat system के अंदर जाती है या बहार आती है या work system के उपर किया जाता है या system करता है या matter system के अंदर enter करता है या leave करता है ठीक है देखो कुछ points है internal energy के बारे में, internal energy जो होती है वो depend करती है substance की quantity के उपर, ठीक है, substance की quantity कितनी है system के अंदर, उसके उपर internal energy depend करती है, तो इस तरह से यह कौन सी property हो गई, हमारी extensive property हो गई है, ठीक है, internal energy जो होती है, ideal gases की, वो temperature का function होता है, इस तरह से isothermal processes के अंदर, अगर temperature constant होता है, तो यानि कि वहाँ पे internal energy के अंदर कोई भी change नहीं हो रहा है, ठीक है, तो हम क्या कह सकते है वहाँ पे, कि जो delta U होगा, वो कितना हो जाएगा, आपका zero हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद हमारा और next होता है, work, work होता है, work होता है, आपका force multiply by displacement, ठीक है, तो आपका क्या होता है, जो work done होता है, force multiply by displacement, दो हमारे types of works होते हैं, thermodynamics के अंदर जो use करने, electrical work, और work of expansion या compression या फिर क्या बोल सकते हैं, pressure volume work करते हैं